Pakistan की cricket को सबसे ज़्यादा ख़राब rawalpindi cricket stadium ने किया है। कहने को Pindi cricket stadium Pakistan का सबसे छोटा और नहायत ही third class international cricket stadium माना जाता है, जो कई बार आईसीसी की जानिब से पाबंदी लगते बाल बाल बचा है। ये वो cricket stadium है जहां पर बैठने की गुंजाइश तो पंद्रह हज़ार अफराद की है, लेकिन इन पंद्रह हज़ार अफराद को बिठाना कैसे है इसका कभी फैसला नहीं हो सका। यही वजह है कि यहाँ पे कभी सीट्स इंस्टॉल नहीं की गई। ये वो मैदान है जिसकी पिच के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत फ्लैट और हार्ड है, और इतनी हार्ड है कि यहाँ पे आप इसे जहाज़ों के रनवे के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी फ्लैट पिच का फ़ायदा उठाते हुए सचिन तेंदुलकर एक सौ इकतालीस रन की पारी यहाँ पर दो हज़ार चार में खेल चुके हैं और टेस्ट cricket में इंडिविजुअल स्कोर सबसे हाईएस्ट यहाँ पे राहुल द्रविड़ का है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Pindi cricket stadium Indian batters के लिए जन्नत का दर्जा रखता है। रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर शोएब अख्तर की तेज़ रफ्तार बॉलिंग की तरह Pindi cricket stadium में रन्स भी निहायत तेज़ी से बनते हैं। इतनी तेज़ी से बनते हैं कि यहाँ पर आप एक ही दिन में टेस्ट cricket में पाँच सौ से ज़्यादा रन्स भी बना सकते हैं। Pindi cricket stadium को बनाया गया था तो एक आर्जी मैदान था। फैसला किया गया कि अनकरीब इस्लामाबाद में Pakistan का सबसे बड़ा cricket stadium बनाया जाएगा, लेकिन Pindi cricket stadium अभी भी इस्तेमाल हो रहा है। यानी कि हम कह सकते हैं कि Pindi cricket stadium को cricket प्रमोट करने के लिए बनाया गया, लेकिन इसने cricket को बहुत नुकसान पहुंचाया है। ये वही मैदान है जहां पर Pakistan सुपर लीग के मैचेस के दौरान ढाई सौ रन भी बआसानी चेज हो जाते हैं। तो अब आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि हमारी आज की वीडियो है Pindi cricket stadium के हवाले से, जिसमें हम Pindi cricket stadium की कुछ मुख्तसर डिटेल्स बताएंगे और हम इसमें होने वाली renovation का जायज़ा भी लेंगे, क्योंकि Pindi cricket stadium में ICC Champions trophy 2025 के मैचेस भी शेड्यूल हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने cricket qasim saleem को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें और आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Qasim Saleem. Pindi cricket stadium जब बनाया तो ये एक टेम्प्रेरी stadium था। कहा गया कि Pakistan cricket बोर्ड अनकरीब इस्लामाबाद में Pakistan का सबसे बड़ा cricket stadium बनाएगा, जहां पे पचास हज़ार अफराद के बैठने की गुंजाइश होगी। जब इस्लामाबाद में cricket stadium बन जाएगा तो ये Pindi cricket stadium का छोटा मैदान डिमोलिश कर दिया जाएगा या फिर इसे डोमेस्टिक cricket के लिए मुख्तस कर दिया जाएगा। लेकिन पिछले साठ साल से Pakistan में इस्लामाबाद में कैपिटल डिपार्टमेंट यहाँ पे कोई stadium बनाने में नाकाम रही, जिसके वजह से Pindi cricket stadium मुसलसल इस्तेमाल हो रहा है। Pakistan में इस वक्त चार international cricket stadium है, उनमें से एक Pindi cricket stadium भी है, जो इन चारों मैदानों में सबसे छोटा मैदान माना जाता है और यहाँ पे रन्स के अंबार लगाए जाते हैं। उन्नीस सौ बानवे में यहाँ पे इंटरनेशनल मैच खेला गया जो कि Pakistan और श्रीलंका के दरमियान था। और मज़े की बात है कि दो हज़ार चार के बाद जब दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पे international cricket की दोबारा वापसी होती है Pindi cricket stadium में, तो पहली टीम जो यहाँ पे मैच खेलती है वही श्रीलंका होती है। यानी कि श्रीलंकन cricket टीम ने Pindi cricket stadium में बहुत किरदार अदा करके रखा हुआ है। Pindi cricket stadium में उन्नीस सौ छियानवे के cricket वर्ल्ड कप के तीन मैचेस खेले गए थे और इन तीन मैचेस में से दो मैचेस में पहले बैटिंग करने वाली दो टीमों ने 300 से ऊपर रन बनाए थे और दोनों टीमों के एक एक बैटर ने 150 से ऊपर रन बनाए थे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Pindi cricket stadium बैटर्स के लिए किस निगाह से देखा जाता है। ये वही मैदान है जहां पर 2004 में सैमसंग ओडीआई कप में सचिन तेंदुलकर ने जब इंडियन क्रिकेट बैटर्स लड़खड़ा गए थे तो वो 141 रन की पारी खेलते हैं और यहीं पर राहुल द्रविड़ ने अपने इंडिविजुअल स्कोर के टाइटल सजा के रखा हुआ है। Pindi cricket stadium में अब ICC Champions trophy के मैचेस भी खेले जाएंगे जो कि पाँच हैं, जिसमें एक सेमीफाइनल भी है। एक सेमीफाइनल कराची में होगा और एक सेमीफाइनल Pindi cricket stadium में होगा। यही वजह है कि Pakistan cricket board Pindi cricket stadium में renovation भी कर रहा है और इसी मैच के बाद ये जो टेस्ट cricket चल रही है उसके बाद यहाँ पे बहुत ज़्यादा काम भी स्टार्ट होगा। अभी यहाँ पे जो बैठने की गुंजाइश है वो पंद्रह हज़ार है, लेकिन वो भी सीट्स इंस्टॉल नहीं है। Pakistan cricket बोर्ड यहाँ पे बैठने की गुंजाइश टेम्प्रेरी तौर पर पच्चीस हज़ार तक बढ़ाएगा, जिसमें Nassau County International Cricket Stadium New York की तरह यहाँ पे भी टेम्प्रेरी स्टैंड बनाए जाएंगे जो चैंपियन ट्रॉफी के बाद डिमोलिश हो जाएंगे। यानी कि यहाँ पे भी एक टेम्प्रेरी स्वैग लगने वाला है। Pindi cricket stadium में इंडियन क्रिकेट टीम नहीं खेल रही, अगर खेलती तो बहुत मज़ा आता, क्योंकि Indian cricket batters flat pitches पे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और आपने देखा भी होगा कि इंडिया में ज़्यादा पिचेस फ्लैट ही होती हैं। 2023 के वनडे वर्ल्ड कप में आपने देखा होगा, तो यहाँ पे वो फ़ायदा उठा सकते थे, लेकिन क्योंकि अगर वो Pakistan आते हैं खेलते हैं तो उनके सभी मैचेस लाहौर में हो गए और इवन अगर इंडियन क्रिकेट टीम सेमीफाइनल पहुंचती है चैंपियन ट्रॉफी के तो वो सेमीफाइनल भी फिर रावलपिंडी से लाहौर शिफ्ट हो जाएगा। हालांकि Pakistan cricket board champions trophy के लिए ऑस्ट्रेलियन क्यूरेटर्स को हायर करना चाहता है जो कि पिचेस को तैयार करे और अच्छी पिचेस बनाए, क्योंकि Pakistan cricket बोर्ड पिछले कई साल से ऐसी पिचेस बनाने की कोशिश कर रहा है जो होम ग्राउंड पे Pakistan cricket को फ़ायदा दे सके, लेकिन उसका उल्टा नुकसान हुआ है क्योंकि अब पाकिस्तानी क्रिकेट टीम बजाय जीतने के हार जाती है और Pakistan का होम ग्राउंड में रिकॉर्ड ज़्यादा ख़राब है बनिस्बत इंटरनेशनल, यानी कि जहाँ पे वो बतौर मेहमान खेलने जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि Pindi cricket stadium में सीट्स इंस्टॉल हो जाएंगी। व्यू तो इसका कमाल का है। Pakistan के जो चार international cricket stadium है उनमें अगर किसी स्टेडियम का व्यू कुछ बेहतर है तो वो Pindi cricket stadium का ही है, वरना अगर आप मुल्तान में हों, कराची में हों या फिर लाहौर में हों तो वहाँ के क्रिकेट स्टेडियम में जो सीट्स इंस्टॉल्ड हैं और पिच हैं उसके दरमियान फासला ही बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से वहाँ पर आपको मैच देखते हुए प्लेयर्स भी कीड़े मकोड़े की तरह नजर आते हैं। उम्मीद है आपको हमारी Rawalpindi cricket stadium के हवाले से ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छा लगी तो cricket qasim saleem को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। शुक्रिया।